नमस्कार, आपका स्वागत Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ, पूर्व पीसीसी चीफ अरुण यादव और जयराम रमेश के खिलाफ FIR के विरोध में कांग्रेस सड़कों पर उतर आई है। राजधानी भोपाल में कांग्रेस ने सरकार की अर्थी निकाली। इस दौरान कांग्रेस नेता हाथों में तख्तियां लेकर चले। इनमें 50% कमीशन वाली सरकार की अर्थी लिखा था। कांग्रेस नेताओं ने सरकार के हर विभाग पर लगाया भ्रष्टाचार का आरोप, साथ ही जमकर नारेबाजी भी की। कांग्रेस नेताओं ने कहा कि वो FIR से नहीं डरते, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ते रहेंगे। कांग्रेस नेताओं ने प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिसमें पूर्व मंत्री और विधायक पीसी शर्मा ने कहा कि हमें जेल भेजो, हम इसके लिए तैयार हैं। हम लोग सब सच बोलेंगे, अगर FIR करना है तो करो, अगर किसी ने पत्र लिखा है तो हाईकोर्ट इसकी जांच करेगा। FIR दर्ज करने में इतनी जल्दबाजी क्यों की गई? पीसी शर्मा ने कहा कि बीजेपी के लोग रात दिन झूठ बोलते हैं, लेकिन इन पर FIR नहीं होती है। धार में 300 करोड़ की लागत से बना कारम डैम बह गया। पटवारी घोटाला, पोषण आहार घोटाला जैसे तमाम घोटाले मध्य प्रदेश में हो गए। लगातार इसको लेकर हम लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। कांग्रेस प्रवक्ता के के मिश्रा ने कहा कि मध्य प्रदेश की क्राइम ब्रांच बीजेपी के नेताओं की चटुकारिता कर रही है। उन्होंने चेतावनी दी कि अधिकारी अपने दायरे में काम करें, नहीं तो 4 महीने बाद उनकी वर्दी भी छीनी जा सकती है। के के मिश्रा ने कहा, क्राइम ब्रांच भाजपा का संगठन बनाकर काम कर रही है, ऐसा हमने पहले कभी नहीं देखा। हमारी नेता प्रियंका गांधी, कमलनाथ, जयराम रमेश, अरुण यादव पर 41 जिलों में FIR दर्ज की गई है। बीजेपी के लोग बोलने पर ही आपत्ति लगा रहे हैं।
इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।